नागिन सिक्स से लंबे वक्त के बाद एक्ट्रस महक चहल ने टीवी पर कमबैक किया है शो में महक शेश नागिन के रूप में नजर आ रही है और उनके लुक से लेकर उनके केदार को खुब पसंद भी किया जा रहा है विल जोन एक तरफ महक अपनी प्रोफेशनल लाइफ क को लेकर खुब लायम लाइट में रहती हैं तो वहीं अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी उनके चर्चे कम नहीं रहे साल 2020 में आक्टर अश्मित पटेल से अलग होने के बास से वह अकेली ही अपनी लाइफ को एंजॉय कर रही है और शादी बिया जैसे बातों से दूर ही ह रही है अपनी शादी की तैयारी और चल ही लेंगे सब्सक्राइब आखिर कौन चाहता है कि मेहक शादी कर ले तो आपको बता दे कि मेहक की चाहने वाले कोई और नहीं बलकि उनके फैंस ही हैं दरसल मेहक और अश्मित की राहे जब से जुदा हुई हैं तभी से मेहक के फै है कि शादी को लेकर उनका क्या ख्याल है जी आई टाइम से खास बात्यत में नागिन की शेश नागिन यानिकी मेहक ने शादी को लेकर जवाब दिया बहुत से लोग मुझे शादी शुदा और बसे हुए देखना चाहती हैं लेकिन वर्तमान में मैं अपने काम पर ध्यान फोकस करना चाहती हूं और इसको इंजॉय कर रही हूं और जब मैं शूटिंग नहीं करती तो मैं अपनी फिटनिस पिर्थयान देती हूं मैं अपने वयायाम को कभी नहीं छोड़ती और अपनी डाइट देखती हूं मैं तले हुए खाने से दूर रहती हूं मैं तला हुआ पखाना और चीनी से दूर रहती हूं मुझे लगता है कि स्वास्ति खाना और नियमित रूप से वियायाम करना बेहतर है मैं प्रोटीन भी ज्यादा खाती हूं और मेरी डाइट में कई सबस्या होती है मुझे अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए महक ने भी खुला सा किया कि आखरकार उनका अगर पार्टनर होगा तो वो कैसा होना चाहिए इस बारे में महक कहती है उन्हें इमांदार होना चाहिए हमारे रिष्टे का समान करना चाहिए महतरपुर्ण मामलों में नेत्रित्व करना चाहिए महंती होना चाहिए और स्वास्त की अच्छी देखभाल करने में विश्वास करना चाहिए वहीं अपने पार्टनर को लेकर महक कहती है कि अगर वो मस्ती करने में कमफर्टेबल होता है तो मुझे कोई दिख करते हैं वहलब भले ही महक के फैन्स चाहते हों कि को शादी कर लें लेकिन महेक ने साफ साफ कह दिया कि उनका अभी शादी का कोई इरादा नहीं है और वो फिलहार अपने काम और अपनी हेल्थ पर ही अपना ध्यान लगाना चाहती है